Friends, welcome to JOHNACADEMY. This is Shahul John. आज हम पढ़ने जा रहे हैं NCERT History Class 7 का चैप्टर सेकंड, जिसका नाम है नए राजा और उनके राज्य। ये चैप्टर सेकंड है सेवेंथ क्लास के लिए। आइए शुरू करते हैं इसको। सातवीं सत, सातवीं से बारहवीं शताब्दी तक शासन करने वाले राजवंश। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि बारहवीं से सा, सातवीं से बारहवीं शताब्दी तक शासन करने वाले राजवंश कौन-कौन से थे, यानी कौन-कौन से राजवंश थे जिस पर राजा शासन करते नहीं। राजवंश का मतलब राजा द्वारा शासन किया जाना। तो सातवीं शताब्दी में कई राजवंशों का उदय हुआ। राजवंश का मतलब क्या होता है? राजा का शासन, कि राजा जिस एरिया में शासन करता है उसे राजवंश कहते हैं। तो सातवीं शताब्दी में कई राजवंशों का उदय हो गया था और सातवीं शताब्दी आते आते विभिन्न भागों में बड़े भू भूस्वामी और योद्धा सरदार अस्तित्व में आए। साथ ही साथ क्या हुआ, सातवीं शताब्दी जब आई, बड़े बड़े भूस्वामी, भूस्वामी का मतलब एक बहुत बड़े भूमि का के मालिक, बड़े बड़े भूस्वामी और योद्धा सरदार अस्तित्व में आए। यानी कि योद्धा का मतलब जो लड़ाई में पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। तो भूस्वामी, बड़े बड़े भूस्वामी आ गए और योद्धा भी आ गए। राजा उन्हें मा-, मातहत तथा सामंत की मान्यता देते थे। जो राजा हुआ करते थे उनको क्या पुकारा करते थे, वो क्या बोला करते थे उनको? सामंत या मातहत। वे राजा को सैन्य सहायता, उपहार देते थे तथा वे दरबार में हाजिरी लगा, लगाया करते थे। जो ये सामंत थे, जिनको राजा ने सामंत बोला, किनको बोला? भूस्वामी योद्धा को। तो वो ये जो भूस्वामी योद्धा को राजा क्या बोला करता था? सामंत। सामंत की मान्यता दी राजा ने, एक तो सामंत की और मातहत की। सामंत या मातहत राजा को क्या क्या दिया करता था? सैन्य सहायता दिया करता था। यानी कि जब कभी भी युद्ध होता था तो उसके लिए जब भी सेना की आवश्यकता पड़ती थी तो वो सामंत या मातहत के द्वारा पूरी की जाती थी। ये सामंत या मातहत उपहार दिया करते थे राजाओं को और वे दरबार में हाजिरी लगाया करते थे, यानी कि जाते थे और दरबार में अपनी हाजिरी दिया करते थे, ठीक है। फिर जब सामंत के पास अधिक सत्ता और संपदा हो जाती थी तब वे अपने आप को महासामंत तथा महामंडेश्वर, महामंडलेश्वर घोषित कर देते थे।
और उन्हीं सामंत के पास जब बहुत ज्यादा संपत्ति हो जाती थी तब उस वो अपने आप को क्या कहते थे? वो कौन है? महासामंत हैं। वो अपने आप को क्या बोला करते थे? वो कौन है? महासामंत। और क्या बोला करते थे? महामंडलेश्वर। महामंडलेश्वर का मतलब होता है पूरे मंडल का महान स्वामी, अपने आप को कहलवाते थे वो, जिनके पास ज्यादा जमीनें जायदाद हो जाती थी। कभी कभी वे स्वामी के आधिपत्य से स्वतंत्र होने का दावा करते थे। कई बार कहते थे वो कि जो राजा है या जो उनका स्वामी है उससे वो अपना स्वतंत्र अस्तित्व बनाएंगे, यानी कि अलग रहेंगे, अपना राज्य अलग बनाएंगे। ऐसा कब हुआ था? उदाहरण के लिए दक्कन में राष्ट्रकूटों द्वारा कर्नाटक के चालुक्यों से अलग हो जाना। एक बार क्या हुआ, दक्कन में यानी कि दक्षिण में राष्ट्रकूटों, राष्ट्रकूट जो थे वो कर्नाटक के चालुक्यों से अलग हो गए थे, यानी कि जो चालुक्य लोग थे, जो राजा थे चालुक्य, उनसे राष्ट्रकूट अलग हो गए थे। ऐसा राष्ट्रकूट के प्रधान दंतीदुर्ग द्वारा किया गया। ऐसा किसके द्वारा किया गया था? राष्ट्रकूट के प्रधान दंतीदुर्ग। ठीक है, तो ये जो दंतीदुर्ग था, जो कि राष्ट्रकूट के प्रधान था दंतीदुर्ग, वो चालुक्यों से अलग हो गया था, अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया था उसने। एक और उदाहरण देखें तो कदम्ब मयूर शर्मन और गुज्जर प्रतिहार हरिश्चंद्र ब्राह्मण थे। कौन कौन ब्राह्मण थे? कदम्ब मयूर शर्मन और गुज्जर प्रतिहार हरिश्चंद्र ब्राह्मण थे, जिन्होंने अपना पेशा छोड़कर शस्त्र को अपना लिया था। तो पहले तो वो ब्राह्मण हुआ करते थे, पंडित हुआ करते थे, पुजारी हुआ करते थे, फिर उन्होंने अपना काम धंधा ये वाला छोड़ा, फिर उन-, वो क्या हो गया, उन्होंने शस्त्र को अपना लिया, यानी कि वो क्या बन गए, क्षत्रिय बन गए, यानी कि जो सेना के अंदर पार्टिसिपेट करता है, लड़ता है। अब हम पढ़ रहे हैं राज्यों में प्रशासन। इनमें से कई राजाओं ने महाधिराज, त्रिभुवन चक्रवर्तीन और इसी तरह अन्य भारी भरकम उपाधि ली। बहुत से राजाओं ने बोला मैं तो हूं महाधिराज हूं, और बहुत से ने बोला कि मैं कौन हूं, त्रिभुवन चक्रवर्तीन। इन्होंने अपने आप को ये भारी भरकम उपाधि दी। ये महाधिराज क्या, महाराजा धीराज क्या होता था, राजाओं के राजा, इसका मतलब है। और त्रिभुवन चक्रवर्तीन का मतलब है तीन भुवनों का स्वामी, तीन भुवनों का स्वामी। तो ऐसी ऐसी उपाधि राजा ले लिया करते थे। इन सभी राज्यों में किसानों, पशुपालकों और कारीगरों से संसाधन इकट्ठे किए जाते थे। अब इन जो राज्यों के अंदर किस किस से संसाधन इकट्ठे किए जाते थे? किसानों से, पशुपालकों से और कारीगरों से, ठीक है।
इनको अपने उत्पादन का एक हिस्सा लगान के रूप में देना पड़ता था। अब क्या करते थे, अपना जो भी उत्पादन करते थे, जो भी प्रोडक्शन करते थे, उसका एक हिस्सा वो दे दिया करते थे लगान के रूप में। लगान का मतलब टैक्स के रूप में किसको दे दिया करते थे? राजा को। साथ ही साथ राजस्व व्यापारियों से भी लिया जाता था। राजस्व मतलब टैक्स, लगान मतलब भी टैक्स। तो राजस्व किससे लिया जाता था? व्यापारियों से भी लिया जाता था। राजस्व या लगान का प्रयोग मंदिरों और दुर्गों आदि का निर्माण के लिए किया जाता था। और जो ये राजस्व है या लगान है, उनका प्रयोग, वो जो पैसा लेते थे टैक्स के रूप में, उसका प्रयोग किसमें करता, करा करते थे वो? मंदिरों को बनवाने में और दुर्गों का निर्माण करवाने में। तो इतनी बात क्लियर हो गई होगी आपको। नेक्स्ट है प्रशस्तियां, प्रशस्तियां और भूमि अनुदान। सबसे पहले हम प्रशस्तियां के बारे में पढ़ेंगे। किसी व्यक्ति या वस्तु की प्रशंसा में लिखा गया भाषण या ग्रंथ प्रशस्ति कहलाता है। यानी कि राजाओं के बारे में या किसी व्यक्ति के बारे में या किसी वस्तु के बारे में जब भी तारीफ लिखी जाती थी या उसकी प्रशंसा की जाती थी और लिखा जाता था उसको, तब उस भाषण या ग्रंथ को प्रशस्ति कहा जाता था। ठीक है, तो प्रशस्ति वंश के बारे में भी बताती थी। प्रशस्ति क्या होती थी? जो वंश के बारे में बताती थी। इनका प्रयोग राजा बड़े प्रधान द्वारा द्वारा की जाती थी। इनका प्रयोग किया जाता, किसके द्वारा किया जाता था? बड़े बड़े राजा, बड़े बड़े प्रधान द्वारा प्रशस्तियां लिखवाई जाती थी। यानी कि अपनी तारीफें लिखवा देते थे वो प्रशस्ति के अंदर, या जो उन्होंने काम करा है वो सब प्रशस्ति के अंदर वो लिखवा दिया करते थे। ये अपने आत्मसम्मान में बड़े बड़े प्रशस्तियां लिखवाते थे, यानी अपने आत्मसम्मान में क्या करवाते थे, अपनी इज्जत के लिए या जो भी उन्होंने काम किया है, करा है, बड़े बड़े काम जो करें प्रशस्तियां लिखवाते थे। ऐसे ही प्रशस्ति हमें गुप्त वंश के पहले शासक चंद्रगुप्त की मिलती है। ऐसी जो प्रशस्ति का उदाहरण है, प्रशस्ति तो आप समझ गए हैं, प्रशंसा करना, प्रशंसा में लिखा गया भाषण या ग्रंथ प्रशस्ति कहलाता था। ऐसी प्रशस्ति गुप्त वंश के पहले शासक चंद्रगुप्त की मिलती है। किसकी मिलती है? चंद्रगुप्त की। राजा ब्राह्मणों को भूमि भी इनाम में दिया करते थे। राजा का क्या करा करते थे? ब्राह्मणों को, पंडित पुजारियों को भूमि भी इनाम में दिया करते थे। ये तामपत्रों में लिखा जाता था। और ये जब राजा ब्राह्मणों को भूमि इनाम में दिया करते थे तो उसके बारे में क्या, कहां पर लिखा होता था? तामपत्रों में। तामपत्र का मतलब होता है तांबे से बने हुए पत्र। जैसा कि अभी हम क्या करते हैं, कुछ भूमि के लिए रजिस्ट्रेशन करवाते हैं या डॉक्यूमेंट्स अभी साइन होते हैं, तो उस समय में ये सब किसमें लिखा जाता था? तामपत्रों में लिखा जाता था, जब राजा ब्राह्मणों को भूमि इनाम में दिया करता था, जो भूमि पाने वाले को दिया जाता था। ठीक है, तो ये जो दिखाई दे रहा है आपको, ये तामपत्र राजाओं द्वारा ब्राह्मणों को दिया जाता था जब वो भूमि इनाम में देता था राजा ब्राह्मण को। ठीक है, एक जनरल नॉलेज की बात यहाँ पर है। चौहान शब्द आज के समय में आपने सुना होगा, किसी का नाम चाहे मोनू चौहान चौहान हो, चाहे सोनू चौहान हो या कोई सा भी चौहान हो, ये जो चौहान शब्द है कहाँ से लिया गया है? चाहमान से लिया गया है। तो चौहान शब्द कहाँ से लिया गया है? चौहान, चाहमान शब्द से। यानी कि चौहान पहले नहीं बोला जाता था, पहले चाहमान बोला जाता था। फिर हम पढ़ेंगे चोल राज्य नजदीक से एक नजर, उरे उरेयूर से तंजावुर तक। कावेरी डेल्टा में मुटरियार नाम से प्रसिद्ध एक छोटे से मुखिया परिवार की सत्ता थी। कावेरी डेल्टा में क्या था? मुट्टिरियार नाम से प्रसिद्ध एक छोटे से मुखिया परिवार की क्या थी? सत्ता, यानी कि वो हुकूमत किया करते थे वहां पर। वे कांचीपुरम के पल्लव राजाओं के सामंत थे, पर वो कौन थे? कांचीपुरम के पल्लव राजाओं के सामंत थे वो। सामंत का मतलब आपको बता दिया है मैंने। उरइयार के चोल वंशीय मुखिया परिवार के विजयालय ने नौवीं सदी के मध्य में मुट्टियारों को हराकर इस डेल्टा पर कब्जा जमाया। यहाँ की साइड में उरियार के चोल वंशीय मुखिया परिवार के विजयालय ने, विजयालय जो किसी व्यक्ति का नाम है, विजयालय ने क्या करा, नौवीं सदी में नौवीं सदी के मध्य में मुट्टियारों को हरा दिया और इस डेल्टा पर कब्जा कर लिया। ठीक है, तो मुट्टियार कौन थे पहले तो प्रसिद्ध मुट्टियार नाम से प्रसिद्ध एक छोटे से मुखिया परिवार की सत्ता थी। कहां पर? कावेरी डेल्टा पर, जो कि पल्लव राजाओं के कौन थे? सामंत थे। कांचीपुरम के पल्लव राजाओं के कौन थे? सामंत थे। और उनको हराया किसने था मुट्टियार को? उरियार के चोलवंशीय मुखिया ने। मुखिया कौन था चोलवंशीय मुखिया? विजयालय। क्या नाम था उनका? विजयालय। नौवीं सदी के मध्य में मुट्टियारों को हराकर इस डेल्टा पर कब्जा कर लिया था। अब आगे बढ़ते हैं। ये जो आपको पिक्चर दिखाई दे रही है यह है विजयालय चोल, जिन्होंने मुट्टियारों को हराया था और कावेरी डेल्टा पर हुकूमत कर ली थी, कब्जा कर लिया था। यह है विजयालय चोल। वहां और वहां तंजावुर शहर और निशुंभ सुदनी देवी का मंदिर बनवाया। इन्होंने क्या करा फिर, वहां तंजावुर शहर और निशुंभ सुदनी देवी का मंदिर बनवा दिया।
विजयालय के उत्तराधिकारियों ने पड़ोसी राज्यों को जीतकर अपना विस्तार किया। जब विजयालय नहीं थे तब उनके उत्तराधिकारी जो बनाए गए, जिन्होंने हुकूमत को संभाला, जिन्होंने शासन करा बाद में विजयालय के बाद, उन्होंने पड़ोसी राजाओं को जीतकर उनको हरा दिया मतलब तो, और अपने अपने राज्य का विस्तार कर लिया। दक्षिण और उत्तर के पांड्यन और पल्लव के इलाकों को इसमें मिला दिया गया। दक्षिण के और उत्तर के पांड्यन और पल्लव के इलाकों को इसमें क्या कर दिया, मिला दिया गया। किसमें? कावेरी डेल्टा में। राज रा, राजराज प्रथम सबसे शक्तिशाली चोल शासक माना जाता है। तो चोल शासक में सबसे शक्तिशाली शासक किसे माना जाता है? राजराज प्रथम को, जो कि 1985 में, 985 में, नौ सौ पिचासी ईस्वी में राजा बना था। कौन राजा बना था? राजराज प्रथम। इसने ही अधिकतर क्षेत्रों को मिलकर मिलाकर राज्य का विस्तार किया था। राजराज प्रथम ने क्या करा था? अधिकतर क्षेत्रों को मिलाया और अपने राज्य का विस्तार कर दिया। राजराज प्रथम के बेटे थे राजेंद्र प्रथम। ठीक है, राजराज प्रथम के बेटे कौन थे? राजेंद्र प्रथम। इन्होंने क्या करा? राज राजराज प्रथम की नीति को जारी रखा। कौन सी नीति को? राज्य के विस्तार करने की नीति को। ठीक है, तो राजराज प्रथम के बेटे थे राजेंद्र प्रथम। इन्होंने किसकी नीति को बना के रखा? राजराज प्रथम अपने पिता की नीति को, जिससे वो और भी राज्य का विस्तार कर सके। फिर है भव्य मंदिर और कांस्य मूर्ति कला। आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है बृहदेश्वर मंदिर। ठीक है, राजराज प्रथम द्वारा तंजोर में बृहदेश्वर मंदिर बनवाया गया। तो ये किसने बनवाया था? राजराज प्रथम ने बृहदेश्वर मंदिर बनवाया था। कहां पर? तंजोर में। और राजेंद्र प्रथम ने, यानी कि जो इनके बेटे थे राजराज प्रथम के, राजेंद्र प्रथम ने तंजोर में ही गंगे कोट चोलपुरम नाम का मंदिर बनवाया था। तो राजराज प्रथम ने बनवाया बृहदेश्वर मंदिर, राजेंद्र प्रथम ने बनवाया गंगे कोंड चोलपुरम। यह मूर्ति कला की नजर से चमत्कार था। जैसे कि आप देख सकते हो, देखने में कितना सुंदर दिखाई दे रहा है ये मंदिर। तो ये बनवाया था राजराज प्रथम ने। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूं मैं, अगर आप पूरी बुक के नोट्स चाहते हैं, पीडीएफ नोट्स लेना चाहते हैं, तो JOHNACADEMY की ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना ना भूलें। और अब हम पढ़ते हैं आगे। मंदिर केवल पूजा आराधना के स्थान नहीं थे, बल्कि वह आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के भी केंद्र थे। जो ये मंदिर बनवाए गए थे, जो ये आपने देखा बृहदेश्वर मंदिर जो बनवाया गया था, वो माना वहां पर पूजा होती है, आराधना होती है, पर उस समय में पूजा आराधना के ही स्थान नहीं थे। वहां पर क्या क्या होता था? आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के केंद्र भी थे। तो ये सारे किसके केंद्र? आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के केंद्र। यहाँ से पैसा भी कमाया जाता था, सामाजिक चीजें भी की जाती है और सांस्कृतिक जीवन का केंद्र भी ये मंदिर हुआ करते थे। इसमें कांस्य प्रतिमाएं बनाने का काम विशिष्ट था। जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हो, एक कांस्य प्रतिमा दिखा रखी है, ये एक अलग ही विशेषता बताती है कांस्य प्रतिमा की। चौल कांस्य प्रतिमाएं संसार की सबसे उत्तम कांस्य प्रतिमाओं में गिनी जाती है। जो चौल की कांस्य प्रतिमाएं हैं, संसार की सबसे अच्छी प्रतिमाओं में गिनी जाती है। ठीक है, किसकी गिनी जाती है? चौल कांस्य प्रतिमाएं। ज्यादातर प्रतिमाएं किसकी बनी हुई है? देवी देवताओं की और कुछ भक्तों की प्रतिमाएं बनी गई, बनाई जाती थी। तो ज्यादातर तो प्रतिमाएं यानी कि ये चीजें मूर्ति वूर्ति सबसे ज्यादा किसकी बनी थी, बनती थी? देवी देवताओं की, और कुछ बन जाती थी भक्तों की भी। तो ये हमारा, तो आप इतना समझ गए होगे। अब पढ़ते हैं हम कृषि और सिंचाई। कृषि करने के लिए जंगलों को साफ किया जाने लगा, जमीन को समतल किया जाने लगा। ठीक है, क्योंकि कृषि की जरूरत पड़ रही थी तो क्या करा, जंगलों को साफ कर दिया और जम, जमीन को समतल यानी कि प्लेन बना दिया गया। डेल्टा क्षेत्र में बाढ़ रोकने के लिए बांध बना दिए गए। पानी को खेतों तक ले जाने के लिए नहर बनानी बनाई जाने लगी। कई क्षेत्रों में एक साल में दो फसलें उगाई जाती थी। बारिश के पानी को जमा करने के लिए तालाब बनाए जाते थे। सिंचाई के लिए श्रम संसाधन, देखरेख, पानी का बंटवारा आदि को ध्यान में रखा जाता था। तो सिंचाई के लिए किसको भी ध्यान में रखा जाता था? श्रम को, संसाधन को, देखरेख करना इनकी, तो इनके सब चीजों को, पानी के बंटवारे को भी ध्यान में रखा जाता था। तो ये चीज होती थी उस समय में सातवीं से बारहवीं शताब्दी में कृषि और सिंचाई में। हमारा नेक्स्ट है साम्राज्य का प्रशासन। किसानों की बस्तियां जो उर कहलाती थी, सिंचित खेती के साथ बहुत समृद्ध हो गई थी। किसानों की बस्तियों को क्या कहा जाता था? उर, जो सिंचित खेती के साथ बहुत समृद्ध हो गई थी, यानी कि और भी ज्यादा डेवलप हो गई थी। इस तरह के गांवों के समूह को क्या कहा जाता था? नाडु कहा जाता था। ग्राम परिषद और नाडु न्यायालय, नाडु न्याय करने और कर वसूलने से प्रशासकीय कार्य करते थे। ग्राम परिषद और नाडु क्या करते थे? न्याय करने के और कर वसूलने के जैसे प्रशासकीय कार्य क्या करते थे? न्याय भी करा करते थे और टैक्स भी वसूला करते थे। वेल्लाल जाति के धनी किसानों को केंद्रीय चोल सरकार की देखरेख में नाडु के कामकाज में अच्छा खासा नियंत्रण हासिल था।
वेल्लाल जाति के धनी किसान जो थे उनको केंद्रीय चोल सरकार की देखरेख में, तो वो कहाँ काम करते थे? केंद्रीय चोल सरकार की देखरेख में नाडु के कामकाज में अच्छा खासा नियंत्रण हासिल था। यानी कि नाडु के कामकाज पर किसका नियंत्रण था? वेल्लाल जाति का। उन्हें चोल शासक द्वारा कई उपाधियों से सम्मानित किया जाता था। वेल्लाल जाति को चोल शासक द्वारा कई उपाधियों से सम्मानित किया जाता था, जैसे कि उन्हें बोला जाता था मुवेंद वल्लम, मुवेंद वेल्लन और अरइयार। मुवेंद वेल्लन का मतलब है तीन राजाओं को अपनी सेवाएं प्रदान करने वाला किसान या वेलन, ठीक है। तो ये तीन राजाओं को जो अपनी सेवा प्रदान कर देता था उसको मुवेंद वेलन कहा जाता था और प्रधान को अरइयार कहा जाता था। तो ये आपका चैप्टर यहीं कंप्लीट होता है। बाकी चैप्टर आप प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।